Hello guys, welcome to new video. स्वागत है आप सभी को एक और ब्रांड न्यू वीडियो में। तो आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को समझाने वाला हूं, जैसे 4900 के है, के एफ है, वो लास्ट में जो अक्षर होता है उसका मतलब क्या होता है, सफिक्स का मतलब क्या होता है, के का मतलब क्या होता है, एस का मतलब क्या होता है, एफ का मतलब क्या होता है, ये समझाऊंगा। AMD में लास्ट में एफ होता है, एक्स थ्री डी होता है, जी होता है, जी टी होता है, जी ई होता है। तो ये जो अक्षर है लास्ट में, इस सफिक्स का मतलब क्या है, ये प्रॉपर तरीके से समझाऊंगा। तो सबसे पहले मैं Intel में चला जाता हूँ। Intel में अभी देखिए, ये डेस्कटॉप प्रोसेसर है, ये लैपटॉप प्रोसेसर है। डेस्कटॉप प्रोसेसर में जो है के मतलब हाई परफॉर्मेंस देगा, अनलॉक होगा, मतलब उसको आप चाहे तो ओवरक्लॉक भी कर सकते हैं। एफ मतलब ओवरक्लॉक वगैरह कुछ भी नहीं होगा, इसमें आई जीपीयू भी नहीं होगा, डिस्क्रीट जीपीयू लगाना ही पड़ेगा, नहीं तो कोई डिस्प्ले ही नहीं देगा। एस मतलब स्पेशल एडिशन, जिसका थोड़ा सा क्लॉक स्पीड अच्छा होता है, लेकिन ये ओवरक्लॉक वगैरह कुछ भी नहीं होते, इसका खाली बूस्ट क्लॉक ज्यादा होता है। टी मतलब पावर ऑप्टिमाइज होगा, एक्स या एक्स ई होगा तो हाई परफॉर्मेंस अनलॉक होगा, जो कि के की तरह ही है। और लैपटॉप में जो है एच एक्स है हाई हाई परफॉर्मेंस अनलॉक्ड, मतलब एच एक्स हाई परफॉर्मेंस देगा, ऊपर से अनलॉक भी होगा, आप चाहे तो ओवरक्लॉक भी कर सकते हैं। एच के भी सेम ही है। और एच जो है वो हाई परफॉर्मेंस देगा लेकिन अनलॉक नहीं होगा, उसको चाहे तो आप ओवरक्लॉक नहीं कर सकते। पी का मतलब परफॉर्मेंस ऑप्टिमाइज होगा, कैसे? थोड़ा अच्छा चलेगा यू से, ठीक है। यू बहुत पावर एफिशिएंट है, बैटरी बैकअप बहुत ज्यादा देगा लैपटॉप में, और उससे भी ज्यादा बैटरी बैकअप देगा वाई वाला। ये सब हल्के फुल्के कामों के लिए होते हैं, यू वाई ये बहुत हल्का काम के लिए है, और पी जो है थोड़ा अच्छा हो सकता है लेकिन गेमिंग नहीं हो सकता। एच, एच के और एच एक्स, इन तीनों में गेमिंग पॉसिबल है, ठीक है। ये तो आप समझ गए। अभी मैं आपको वेबसाइट में जाके समझाता हूँ, ठीक है। यहाँ पर लिखा है फोर्टी नाइन हंड्रेड के एस, के मतलब आई जी पी यू होगा इसमें, जो कि यू एच डी ग्राफिक्स होगा, जो कि आई जी पी यू है सेवेंटी सेवन जीरो, ठीक है। और के का मतलब अनलॉक होगा, एस का मतलब स्पेशल एडिशन, जिसका क्लॉक स्पीड थोड़ा अच्छा होगा। सिर्फ जहां पर के लिखा है उसमें आई जी पी यू होगा और अनलॉक भी होगा, चाहे तो आप ओवरक्लॉक भी कर सकते हैं। और के एफ जो है ये अनलॉक होगा, लेकिन इसमें कोई डिस्प्ले नहीं मिलेगा आपको, मतलब आई जी पी यू मिलेगा ही नहीं, डिस्क्रीट ग्राफिक्स कार्ड लगाना ही पड़ेगा। फोर्टी नाइन हंड्रेड जो है ये लॉक प्रोसेसर होगा, अनलॉक नहीं होगा, और आई जी पी यू होगा, जो कि देख सकते हैं यहाँ पर यू एच डी ग्राफिक्स होता है इसमें। और फोर्टी नाइन हंड्रेड एफ जो है इसमें डिस्क्रीट ग्राफिक्स कार्ड लगाना ही पड़ेगा, नहीं तो डिस्प्ले नहीं देगा। और ये जो है फोर्टी नाइन हंड्रेड टी, ये पावर ऑप्टिमाइज होगा, कम पावर पे चलेगा, परफॉर्मेंस भी कम देगा, और इसमें आई जी पी यू होगा, ठीक है। ये देख सकते हैं आप लोग, ठीक है। अभी लैपटॉप में समझा देते हैं। जैसे thirty nine hundred H X मतलब हाई परफॉर्मेंस तो देगा, ऊपर से अनलॉक भी होगा, आप चाहे तो इसको ओवरक्लॉक भी कर सकते हैं।
इसमें कोर काउंट ज़्यादा होते हैं, थ्रेड काउंट भी ज़्यादा होते हैं, ठीक है। एच के जो है उसमें कोर काउंट थ्रेड काउंट कम होते हैं, लेकिन क्लॉक स्पीड थोड़ा ज़्यादा होता है। और एच जो है ये लॉक प्रोसेसर होगा, ठीक है, इसमें आप चाहे तो ओवरक्लॉक नहीं कर सकते, लेकिन हाई परफॉर्मेंस देगा। पी जो है वो एवरेज परफॉर्मेंस देता है, थोड़ा बहुत फोटोशॉप वगैरह ये सब काम चल जाता है, वीडियो एडिटिंग वगैरह हो जाता है, लेकिन गेमिंग पॉसिबल नहीं है। और यू से फोटोशॉप वगैरह कुछ भी नहीं होगा, ब्राउजिंग वगैरह कर सकते हैं, एक्सेल पावर पॉइंट ये सब काम कर सकते हैं। तो ये रहा Intel का। अभी मैं आप लोगों को AMD का समझाते हैं, ठीक है। ये AMD का है, ठीक है। अगर प्रोसेसर के लास्ट में एक्स लिखा है मतलब वो हाई क्लॉक स्पीड देगा और बहुत पावर कंज्यूम करेगा। एक्स थ्री डी जिसमें होगा उसका वी कैश ज़्यादा होगा, हाई परफॉर्मेंस पे देगा ही, गेमिंग परफॉर्मेंस बहुत अच्छा देता है, ठीक है। और जो डब्ल्यू एक्स लिखा होता है वो वर्क स्टेशन के लिए है, जो हमारा किसी काम का नहीं है, हम लोग वर्क स्टेशन वाले नहीं है, गेमिंग एडिटिंग वाले हैं हम लोग, ठीक है। प्रो सीरीज जिसमें प्रो लिखा होगा वो एडिशनल सिक्योरिटी और मैनेजमेंट फीचर होगा उसमें, ठीक है। एफ जिसमें होगा लास्ट में लिखा हुआ उसमें डिस्क्रीट ग्राफिक्स कार्ड लगाना ही पड़ेगा। Intel जैसा अभी कर दिया, सेवन थाउजेंड सीरीज से पहले एफ कोई मॉडल था नहीं, सेवन थाउजेंड सीरीज में ही एफ मॉडल आया है AMD में, ठीक है, जिसमें डिस्क्रीट ग्राफिक्स कार्ड लगाना पड़ता है, नहीं तो कोई भी डिस्प्ले नहीं देता है, आई जी पी यू कुछ भी नहीं होता है उसमें। जी मतलब जिस प्रोसेसर में जी लिखा होगा वो एक प्रॉपर एपीयू होगा। एपीयू का मतलब होता है वो एक सीपीयू भी है और जीपीयू भी है, जिसमें ग्राफिक्स कार्ड नहीं लगाएंगे फिर भी आपका गेमिंग वगैरह हो जाएगा, ठीक है। ई मतलब पावर एफिशिएंट होगा, टी मतलब हाई क्लॉक स्पीड होगा, और एफ मतलब जो जेन में बना है, जैसे सोलह सौ ए एफ मतलब वो अगर 40 नैनोमीटर बेस पे बना है, लेकिन अगर एफ लिखा होगा वो 12 नैनोमीटर पे होगा, मतलब उससे अच्छा होगा एफ का मॉडल, ठीक है। अभी आप लोगों को मैं वेबसाइट में जाके समझा देता हूँ। ये रहा फिफ्टी सेवन हंड्रेड जी, ये एक प्रॉपर एपीयू है जिसमें सीपीयू जीपीयू दोनों होता है, बिना ग्राफिक्स कार्ड के भी गेम चल जाएगा। जी ई जिसमें होगा उसका पावर कंज्यूमिंग कम होगा और वो जी से थोड़ा कम परफॉर्मेंस देगा। जैसे fifty seven hundred G sixty five watt का है, fifty seven hundred G E thirty five watt का है। ये पावर कम कंज्यूम करेगा और परफॉर्मेंस भी कम देगा। जी टी जो है, जैसे fifty six hundred G T fifty six hundred G से अच्छा होता है क्योंकि इसका बेस क्लॉक और बूस्ट क्लॉक ज़्यादा होता है। जैसे फिफ्टी सिक्स हंड्रेड जी में बेस क्लॉक मिलता है थ्री पॉइंट नाइन, इसमें बेस क्लॉक मिलता है थ्री पॉइंट सिक्स। थोड़ा सा बेस क्लॉक कम है, लेकिन बूस्ट क्लॉक में देखा जाए तो जी टी में बूस्ट क्लॉक फोर पॉइंट सिक्स है और जी में फोर पॉइंट फोर है, तो आप समझ सकते हैं। और जी ई थोड़ा कम परफॉर्मेंस देगा। अभी देखिए जितने भी जी मॉडल है सब में आई जी पी यू है, ताकतवर है, ठीक है। वो एक प्रॉपर ए पी यू है, जिसका मतलब एक सी पी यू भी है वो और जी पी यू भी है। अभी देखिए सेवन थाउजेंड सीरीज से पहले फाइव थाउजेंड सीरीज था, फाइव थाउजेंड सीरीज में जितने भी सीपीयू है जिसमें जी नहीं लगा है उसमें कोई भी आई जी पी यू नहीं होता है। लेकिन सेवन थाउजेंड सीरीज के बाद जैसे एक्स है, एक्स थ्री डी है, ये सब में आई जी पी यू होता है, खाली एफ को छोड़कर। जैसे सेवेंटी फाइव हंड्रेड एफ, इसमें आई जी पी यू नहीं होगा, इसमें आपको जीपीयू लगाना ही पड़ेगा तभी आपको डिस्प्ले देगा, कोई आईजीपीयू नहीं होता है इसमें। बाकी जितने सारे मॉडल होगा सेवन थाउजेंड सीरीज में सब में डिस्प्ले होगा, चाहे वो एक्स हो, एक्स थ्री डी हो, कुछ भी हो। और एक्स थ्री डी में सबसे अच्छा गेमिंग परफॉर्मेंस इसलिए मिलता है, इसका वी कैचे ज़्यादा होता है। ये देख सकते हैं नॉर्मल जो सेवेंटी नाइन फिफ्टी एक्स है उसका वी कैचे मतलब एल थ्री कैचे होता है सिक्सटी फोर एम बी, लेकिन seventy nine fifty X three D में वन ट्वेंटी एट वी कैचे होता है, मतलब बहुत ज़्यादा गेमिंग परफॉर्मेंस देगा। अभी आशा करता हूँ आप लोग अच्छी तरह समझ गए होंगे लास्ट में जो सफिक्स होता है उसका मतलब क्या होता है, किस प्रोसेसर में क्या लगने के बाद वो क्या काम करता है, क्या डिस्प्ले देगा कि नहीं देगा, आईजीपी होगा कि नहीं होगा, लॉक होगा कि अनलॉक होगा, सब कुछ आप लोग समझ चुके हैं, ठीक है। अगर आप लोगों को चिपसेट के ऊपर वीडियो चाहिए तो comment कीजिए, खाली comment में लिख दीजिए चिपसेट, कौन सा प्रोसेसर के लिए कौन सा चिपसेट अच्छा होगा, या सपोर्टेड कौन सा चिपसेट होगा, या फिर कौन से काम के लिए कौन सा चिपसेट लेना चाहिए, इस सब में वीडियो चाहिए तो चिपसेट लिख दीजिए खाली comment में, ठीक है। तो आशा करता हूँ ये वीडियो बहुत ही पसंद आया होगा और आप अच्छी तरह समझ गए होंगे कि क्या होता है क्या नहीं होता है। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.